Hello friends, welcome back to my YouTube channel APNI PHARMACY। आज हम जानने वाले हैं mupi ointment के बारे में, जो कि एक पॉपुलर ऑइंटमेंट है जो आपके हर मेडिकल शॉप में मिल जाती है। आज हम जानने वाले हैं इसके यूजर्स क्या है, सो किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या ये आपकी फुंसी फोड़े की प्रॉब्लम को ठीक करेगा, क्या ये आपकी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करेगा, क्या ये आपके
आपके माइनर कट एंड वुंड्स की प्रॉब्लम को दूर करेगा,
सर्जिकल वुंड को ठीक करेगा, इसके सही यूजर्स क्या है, सो किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे लगाना चाहिए, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में।
हैं।
चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें इस वीडियो को। Mupi mupi ointment mupi ointment को H and H company manufacture करती है। इसकी जो एम आर पी है वन थर्टी फाइव रुपीज़ की एम आर पी आती है। इसके अंदर जो कंटेंट है Mupirocin आएगा टू परसेंट। Mupirocin जो है एक एंटीबायोटिक है, जो कि एक एंटीबैक्टीरियल है, जो आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल में ली जाती है।
Mupirocin
जो है ये आपके बैक्टीरिया के ग्रोथ को स्टॉप करता है, आपके बैक्टीरिया के फोटोसिंथेसिस को स्टॉप करके उसके ग्रोथ को रोकने का काम करता है Mupirocin. आपको किसी भी टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, आपको gram positive gram negative bacterial infection हो रखा हो, फुंसी फोड़े की प्रॉब्लम हो रही हो, किसी भी टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रखा हो, उसमें जो है बेस्ट काम करता है Mupirocin. जानते हैं आपको किन किन नामों से आपको मिल जाता है। मार्केट में इसके बहुत सारे ब्रांड आते हैं, जैसे टी बैक्ट करके आता है, बी बैक्ट करके आता है, पी वेस्ट करके आता है, मुपी बेस्ट करके आता है, बहुत सारे ब्रांड आते हैं, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। जानते हैं इसके यूजर्स क्या है, किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको gram positive gram negative bacterial infection हो रखा हो, आपको फुंसी फोड़े की प्रॉब्लम हो रही है हो रखी हो, आपको बॉयल हो रखा हो, आपको कोई सर्जिकल वुंड हो रखा हो जो सूख रहा नहीं हो, उसको भी ठीक करने के काम करता है।
आप अगर आपको कोई कट एंड वुंड की प्रॉब्लम हो रखी हो, अगर।
आपको फोलिकुलाइटिस हो रखा हो जो आपके बालों के बीच में हो रख, होता है वो हो रखा हो, आपको इम्पेटिगो की प्रॉब्लम हो रही हो जो बच्चों में देखी गई है, उस प्रॉब्लम को भी ठीक करने का काम करता है। आपको किसी भी टाइप का कोई पुराना घाव हो रखा हो जो सूख रहा नहीं हो, उसको भी ठीक करने का काम करता है mupi ointment. जानते हैं इसके साइड इफेक्ट क्या है। क्रीम के उतने साइड इफेक्ट देखे नहीं गए हैं, क्योंकि ये प्रेग्नेंट वुमेन में एंड ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स में भी सेफ माना गया है। आप सेंसिटिव है तो आपको इसको लगाने से आपको इचिंग हो सकती है, आपको रेडनेस आ सकती है, आपको इरिटेशन हो सकता है, आपको चकत्ते पड़ सकते हैं। अगर आपको इस लगाने से कोई भी इन्फेक्शन होता है तो आप इस क्रीम को इमीडिएटली स्टॉप करें। आप जानते हैं इस क्रीम को कैसे लगाना है। इस क्रीम को यहाँ पे आपकी इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो रही हो, उसको हल्के गुनगुने पानी से वॉश करके होने के बाद इस क्रीम को रात में लगाना है एंड सुबह में उठ के वॉश करना है। तो आपकी इन्फेक्शन जो है, आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है वो जल्द से जल्द ख़त्म हो जाएगा एंड आपका घाव भी ठीक हो जाएगा। इस क्रीम को दो वीक से ज़्यादा इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, क्योंकि अगर आप इसको दो वीक से ज़्यादा इस्तेमाल करते हो तो आपकी बॉडी में रेजिस्टेंट हो जाएगा। तो आप इसको दो वीक से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। ये वीडियो जो है इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए है। अगर आप कोई भी क्रीम लेते हो तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much for watching.